हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Goal Indian Army में। दोस्तों आज यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो NDA का एग्ज़ाम है, आप सभी जानते हैं NDA का एग्ज़ाम आ रहा है, तो NDA का एग्ज़ाम आपका कैसे होता है, वहाँ पर आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाने होते हैं, सभी डॉक्यूमेंट के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपके एंट्री के टाइम मांगते हैं। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा एग्ज़ाम देते टाइम आपको क्या-क्या गलतियां नहीं करनी है, क्योंकि यहाँ पर बहुत से कैंडिडेट गलती कर देते हैं और वहाँ पर फिर उनका रिजल्ट ही नहीं आता। तो इसी वजह से क्या गलतियाँ आपको नहीं करनी है और किस तरीके से आपको अपना एग्ज़ाम देना है, क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं, आपका NDA के एग्ज़ाम का पूरे दिन का क्या प्रोसेस रहता है, ये जानकारी आपको होनी चाहिए अगर आप NDA का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। तो आज यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर मैं आपसे डिस्कस करूँगा कि किस तरीके से आपके पूरे दिन का प्रोसेस रहता है। तो चलिए साथियों, बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको स्टार्ट करता हूँ बताना। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा NDA का exam kaise hota hai. तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि NDA का जो एग्ज़ाम है वो आपका जो है ऑफलाइन करवाया जाता है। ऑफलाइन आपका एग्ज़ाम NDA का होता है, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम आपका नहीं होता है। ऑफलाइन एग्ज़ाम के लिए ही आपको वहाँ पर बुलाया जाता है। आपको copy, pen, paper, OMR sheet, ये सभी चीज़ें वहाँ पर प्रोवाइड होती हैं और आप वहाँ पर OMR sheet पर आप अपना एग्ज़ाम देते हैं। तो इस तरीके से ऑफलाइन एग्ज़ाम NDA का होता है। तो दोस्तों अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि किस टाइम से किस टाइम तक आपका एग्ज़ाम करवाया जाता है। तो साथियों आप सभी जानते हैं जो NDA का एग्ज़ाम है उसमें आपके दो तरीके के एग्ज़ाम, दो सब्जेक्ट के एग्ज़ाम होते हैं। नंबर वन होता है आपका मैथ का। जी हाँ दोस्तों, मैथ का एग्ज़ाम होता है नंबर वन। तो सबसे पहले जब आप वहाँ पर जिस दिन जाओगे तो वहाँ पर सबसे पहले आपको मैथ का एग्ज़ाम करना पड़ेगा। मैथ के एग्ज़ाम की जो आपकी टाइमिंग रहेगी वो आपकी रहती है दस बजे। दस बजे से दोस्तों आपका जो है एग्ज़ाम मैथ का स्टार्ट हो जाता है। तो दस बजे से स्टार्ट होकर वो चलता है आपका बारह बजकर तीस मिनट तक, साढ़े बारह बजे तक आपका एग्ज़ाम चलता है मैथ का। ढाई घंटे का टाइम आपको दिया जाता है, आप सभी जानते होंगे। तो ढाई घंटे के टाइम के बाद आपका वहाँ पर आपसे सभी चीज़ें ले ली जाती हैं, OMR sheet आपकी कलेक्ट कर ली जाती है। तो ढाई घंटे के बाद आपको डेढ़ घंटे का फ्री टाइम दिया जाता है। आपका जो फ्री टाइम होता है वो साढ़े बारह बजे से लेकर दो बजे तक होता है। जी हाँ दोस्तों, साढ़े बारह बजे से दो बजे तक आपको वहाँ पर फ्री टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों डेढ़ घंटे बाद दो बजे से आपका एग्ज़ाम शुरू होगा गेट का। गेट का एग्ज़ाम आप सभी जानते होंगे NDA में होता है, जिनमें जनरल अवेयरनेस, करंट अफेयर्स, तो इस तरीके के क्वेश्चन उसमें पूछे जाते हैं। तो ये जो एग्ज़ाम है ये दो बजे से शुरू होकर आपका ख़त्म होता है चार बजकर तीस मिनट तक। दो बजे से साढ़े चार बजे तक आपका ये एग्ज़ाम करवाया जाता है। इसके लिए भी आपको ढाई घंटे दिए जाते हैं।
तो ये हो गया NDA का एग्ज़ाम का पूरे दिन का प्रोसेस। साढ़े चार बजे फिर आपको OMR sheet collect कर ली जाती है और आपको घर भेज दिया जाता है। तो ये हो गए दो एग्ज़ाम एक ही दिन में करवाए जाते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात, जब आप एग्ज़ाम देने के लिए जाओगे तो एंट्री के टाइम आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, क्योंकि अगर आप उनको लेकर नहीं जाते हैं तो आपको एंट्री नहीं दी जाएगी और आप अपना एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। इसीलिए आपको ये डॉक्यूमेंट ज़रूर लेकर जाने हैं। तो साथियों, जो सबसे पहला डॉक्यूमेंट है वो है आपका कलर प्रिंट एडमिट कार्ड। जी हाँ दोस्तों, आपको अपना कलर प्रिंट एडमिट कार्ड ही लेकर जाना है। वहाँ पर कलर प्रिंट एडमिट कार्ड निकलवा कर आपको लेकर जाना है, ब्लैक एंड वाइट आपको नहीं लेकर जाना। तो हो गया number one colour print admit card. Number दो पर है दोस्तों आपकी अपने फ़ोटो। जी हाँ दोस्तों, आप अपने फ़ोटो लेकर जाने हैं। आपको दो फ़ोटो कम से कम आपको लेकर जाने हैं। दो फ़ोटो वही फ़ोटो लेकर जाने हैं जो फ़ोटो आपने फॉर्म भरते टाइम वहाँ पर लगवाए थे, तो वो फ़ोटो लेकर जाने हैं दो। अगर वो फ़ोटो बाई चांस नहीं है तो दोस्तों आप नए भी ले जाना, वहाँ पर कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, दो फ़ोटो लेकर जाने हैं। दूसरा डॉक्यूमेंट मैंने आपको बता दिया। अब थर्ड डॉक्यूमेंट मैं आपको बता देता हूँ क्या लेकर जाना है। दोस्तों आपको अपनी आईडी प्रूफ लेकर जानी है, जहाँ पर जिसमें आपका क्लियर फ़ोटो हो, विद फ़ोटो आईडी प्रूफ आपके पास होनी चाहिए, जैसे कि आधार कार्ड या फिर आपके पास अगर पैन कार्ड है तो वो भी लेकर जा सकते हैं। मतलब कि वही आईडी आपको लेकर जानी है जो फॉर्म फिल करते टाइम आपने लगवाई थी। तो मैक्सिमम लोग आधार कार्ड ही लगवाते हैं, तो आपको अपना आधार कार्ड लेकर जाना है। तो ये हो गया तीसरी आईडी। दोस्तों चौथा डॉक्यूमेंट मैं आपको बता दूं, ये आपका ऑप्शनल है लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यह है आपकी टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट। जी हाँ दोस्तों, आपको अपनी टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट भी लेकर जानी चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो आप आईडी लेकर जाते हैं जैसे कि आधार कार्ड, उसमें आपके फादर नेम में आप किसी में सिंह लगा होता है और आपने फॉर्म में सिंह नहीं लगवाया, तो वो उसमें डाउट करते हैं और वो आपको एंट्री नहीं देते। तो टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट वहाँ पर कई बार बच्चों से मांग लेते हैं। तो अगर आप टेंथ की मार्कशीट लेकर नहीं जाओगे तो आपको बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए आपको यहाँ पर बैकअप प्लान में टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट ज़रूर लेकर जानी चाहिए। यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट आपका कम नहीं होना चाहिए, एक दो फालतू भले ही हो जाए। तो इसीलिए आपको टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट ज़रूर लेकर जानी है। दोस्तों ये हो गया चौथा डॉक्यूमेंट। अब पांचवा और लास्ट डॉक्यूमेंट मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, वो है आपको अपना पेन खुद ही लेकर जाना होगा। जी हाँ दोस्तों, ब्लू या ब्लैक बॉल पेन आपको अपना लेकर जाना होगा, क्योंकि यहाँ पर ऑफलाइन एग्ज़ाम होता है तो पेन की ज़रूरत पड़ती है, तो इसीलिए आपको अपना पेन, बॉल पेन लेकर जाना है, ब्लू या ब्लैक। तो ये डॉक्यूमेंट हैं जो आपको लेकर जाने हैं, इसके अलग आपको कुछ भी लेकर नहीं जाना होता। तो दोस्तों अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि एनडीए के एग्ज़ाम में क्या-क्या चीज़ें अलाउ नहीं हैं। तो साथियों नॉट अलाउड है आपका कैलकुलेटर। जी हाँ दोस्तों, कई क-, बच्चे हमसे कमेंट में पूछते हैं कि सर क्या हम कैलकुलेटर लेकर जा सकते हैं एनडीए के एग्ज़ाम में, तो यहाँ पर बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, आप कैलकुलेटर नहीं लेकर जा सकते। दूसरा वॉच, स्मार्ट वॉच, किसी भी तरह की जो वॉच होती है वो आप नहीं लेकर जा सकते एनडीए के एग्ज़ाम में, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात, एग्ज़ाम देते टाइम एग्ज़ाम में आपको क्या-क्या मिस्टेक नहीं करनी है। दोस्तों ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एक बच्चे ने हमें कमेंट किया था कि सर या मैंने एग्ज़ाम में ये गलती मेरे से हो गई और मेरा रिजल्ट नहीं आया, मेरी सारी मेहनत बेकार हो गई, पानी में चली गई। तो इसीलिए यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि आप देख सकते हैं इस बच्चे ने क्या कमेंट किया था, आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं। तो ये चीज़, ये गलती आपको नहीं करनी है। तो सबसे पहली गलती यही है कि OMR sheet जो आपको दी जाती है उसमें आपको जो है रोल नंबर भरना होता है। तो OMR sheet आपको रोल नंबर, नाम, सभी चीज़ें आपको वहाँ पर भरनी होती हैं, लेकिन उसमें कोड दिए होते हैं 1 2 3 4 5 इस तरीके से। तो वो चीज़ वहाँ पर आपको मिस्टेक नहीं करनी है। OMR sheet NDA की आपको कैसे भरनी है इसकी मैंने वीडियो बना रखी है, आप उसको देखने के बाद ही जाना, क्योंकि OMR sheet सभी बच्चों को भरनी नहीं आती है। तो OMR sheet में आपको अपना जो रोल नंबर है, रोल नंबर अपना बिल्कुल गलत नहीं भरना है, रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर कुछ भी गलत नहीं भरना है, क्योंकि अगर उसमें आपने गलत भर दिया तो आपका रिजल्ट जारी नहीं होगा। क्योंकि अगर आपने गलत रोल नंबर भरा तो किसका रिजल्ट जारी करेंगे, उनको कुछ पता नहीं चलेगा, क्योंकि OMR sheet जो है वो मशीन्स जारी करती हैं, मशीन्स के द्वारा चेक होती हैं। तो इसीलिए आपको ये गलती नहीं करनी है। तो ये सबसे पहली गलती है। नंबर दो, दूसरी गलती मैं आपको बता देता हूँ, एंट्री डॉक्यूमेंट आपको बिल्कुल भी नहीं भूलने हैं। कई बार बच्चे जो है अपने डॉक्यूमेंट जो है वो घर भूल जाते हैं, लेकिन आपको ये गलती नहीं करनी है। घर से चलते टाइम आपको बिल्कुल अपना बैग चेक करना है, देखना है सभी डॉक्यूमेंट हैं या नहीं, तो सभी डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं ताकि आपकी एंट्री वहाँ पर हो जाए। और नंबर थर्ड सबसे इम्पोर्टेंट दोस्तों, यहाँ पर आपको बिल्कुल भी लेट नहीं होना है अपने एग्ज़ाम के लिए। जो टाइमिंग आपकी दे रखी है कि रिपोर्टिंग टाइम ये है, उससे एक या दो घंटे पहले ही पहुँचने की कोशिश करें, क्योंकि जिस दिन एग्ज़ाम होता है उस दिन सभी बच्चों का एग्ज़ाम होता है, तो रोड पर सभी जगह ट्रैफिक होता है, बसेस भरी होती हैं, सब अपने कुछ बच्चे वाहन से अपने वाहन से जाते हैं, कुछ गाड़ियों से जाते हैं, तो बहुत जाम मिल जाता है एग्ज़ाम वाले दिन।
इसीलिए आपको पहले निकलना है, बहुत पहले निकलना है और लेट नहीं होना है। तो साथियों, ये चीज़ें थी एनडीए के एग्ज़ाम में जो आपको ध्यान रखनी है। तो ये सभी चीज़ें मैंने अपना एक्सपीरियंस आपको शेयर किया है, तो जो कि आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, बहुत ही नॉलेजेबल है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी ये गलती ना करें। तो साथियों, ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो एनडीए के बारे में देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलेंगे ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।